दोस्तों, अगर मैं अपने फ़ोन का डायलर ओपन करूँ ना तो मेरे फ़ोन डायलर में देख सकते हैं कॉन्टैक्ट लिस्ट में और रिसेंट कॉल में आपको फ़ोटो जो है दिख रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं कॉन्टैक्ट लिस्ट में फ़ोटो दिख रहा है और रिसेंट कॉल में भी जो है आपको फ़ोटो दिख रहा है। अगर मैं यहाँ पे डायलर से कॉल करूँ तो कॉल स्क्रीन में भी जो है फ़ोटो यहाँ पे आपको दिखेगा। तो इस तरह से आप भी दोस्तों कॉन्टैक्ट लिस्ट में, कॉल स्क्रीन में और कॉल डायलर में फ़ोटो सेट करना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को देख के आप आसानी से कर सकते हैं। ये हम कैसे किया है जानने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा। मात्र दो से तीन मिनट का वीडियो बनेगा। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हैं तो बिल्कुल जो है आप कॉन्टैक्ट लिस्ट में और कॉल डायलर में फ़ोटो जो है लगाना आप सीख जाइएगा। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, इस वीडियो को लाइक करना होगा। यहाँ से लाइक नहीं किया तो कर दीजिए और शेयर पे टच करके दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। दोस्तों, इतना मेहनत मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है कि आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को फुल सपोर्ट करें। तो लाइक करने में कोई पैसा नहीं लगता है, फ्री का लाइक है, तो यहाँ से लाइक जरूर कर दीजिएगा। शेयर पर टच करके दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और आप किस जगह से ये वीडियो देख रहे हो उस जगह का नाम लिख के यहाँ पर जरूर भेज दीजिएगा, जिससे पता चले कि आप लोग ये वीडियो कहाँ कहाँ से देखते हैं। तो ये जो डायलर आप देख रहे हैं और ये डायलर के देख सकते हैं कॉन्टैक्ट लिस्ट में यहाँ पे फोटो जो है लगा हुआ है। अगर मैं रिसेंट कॉल यहाँ पे दिखाऊँ तो रिसेंट कॉल में भी जो है फोटो यहाँ पे दिख रहा है। तो ये कैसे हम सेट किया है चलिए आपको बताते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाके एक छोटी सी एप्लीकेशन फ़ोन में डालना होगा। तो प्ले स्टोर यहाँ पे ओपन हो गया, इसमें आपको D R U P drup dialer लिख के जो है सर्च करना, ठीक है। जैसे ही आप ड्रूप डायलर लिख के सर्च करोगे ना तो ये ऐप आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस ऐप को आपको क्या करना है, फ़ोन में इंस्टॉल जो है कर लेना है। देन यहाँ पे हम इंस्टॉल जो है कर रहे हैं फिर से, ताकि मैं आपको अच्छा से सेटिंग समझा सकूँ। गाइस, जब पहली बार आप इस ऐप को ओपन करोगे तो ये ऐप इस तरह से आपके फ़ोन में ओपन होगा। देन यहाँ पे अलाउ परमिशन मांगेगा, आपको दे देना है, नेक्स्ट पे टच करना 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 है, फिर एक्सेप्ट आपको कर देना है। अलाउ परमिशन मांगेगा, दे दीजिएगा। उसके बाद गाइस आपके सामने इस तरह से जो है आपको अपने जीमेल से जो है जोड़ने के लिए बोलेगा, तो जीमेल से इसको अटैच कर दीजिएगा। उसके बाद ये ऐप इस तरह से खुलेगा, कंटिन्यू विथ ऐड पे टच करना है। उसके बाद ये सबका जो है परमिशन देना है। परमिशन देने के बाद आपको अगला ऑप्शन मिलेगा डिफ़ॉल्ट डायलर का, इसको चूज कर लीजिएगा। उसके बाद नोटिफिकेशन का मिलेगा, नोटिफिकेशन में इसको ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद ना ये का ऑप्शन आएगा, इस पे आपको टच करना है और साइड में आपको जो एक पॉपअप विंडो देखने के लिए मिलेगा जो बोलेगा स्वाइप कीजिए। जैसे ही आप स्वाइप करोगे तो ये इस तरह से डिस्प्ले दिखाएगा। अब डिस्प्ले पे अभी फोटो नहीं लगा हुआ है, देख सकते हो कॉन्टैक्ट लिस्ट दिख रहा है लेकिन इस पर फोटो नहीं लगा हुआ है। उसके लिए देन क्या करना होगा, सेटिंग के आइकन पे टच करना होगा। कॉल स्क्रीन है, देख सकते हैं डिफॉल्ट डायलर आप जो है चेंज यहाँ पे कर सकते हैं, डिजेबल भी कर सकते हैं। कॉलर आईडी है, कॉल ब्लॉकर है और आगे थीम्स का ऑप्शन है। देन थीम्स के ऑप्शन पे टच करोगे तो यहाँ पे ऐड फोटो का ऑप्शन दिखेगा, जिसके ऊपर टच करके ऐड फोटो पे टच करना है, गैलरी में आप आ जाओगे।
अब देन यहाँ पे गैलरी से एक फ़ोटो लेना है, जिस फोटो को आप चाहते हैं कि डायलर में हम सेट करें। पिंच करके आप उसको जो है अपने साइज का बना लीजिएगा, जो आपके फ़ोन का डायलर में जो है सेट हो सके आसानी से, ठीक है। मैं यहाँ पे पिंच कर लिया, एरो पे टच करूँगा और ये फ़ोटो जो है सेट हो जाएगा। अप्लाई यहाँ से हम कर देंगे। ओके, बैक आएंगे और ये रेशियो आपको यहाँ पे दिखेगा, इसको फुल कर दीजिएगा। देन यहाँ पे ये सेटिंग हो गया, मैं बैक आ जाता हूँ। बैक आने के बाद आपके फ़ोन में एक और जो है दोस्तों ये ऐप का जो है आपको नाम मिलेगा, जिसका नाम होगा ड्रूप डायलर, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख लीजिएगा कि ड्रूप डायलर नाम से, देखिए ये ड्रूप डायलर है ना, इसको यहाँ से आपको स्लाइड करके लाना है और यहाँ पे लाके डायलर के जगह पे रख देना है। अब ये डायलर जब भी ओपन करोगे तो डायलर ओपन होगा और डायलर पे आप कॉल भी कर पाओगे और उसके बाद देखोगे तो कॉन्टैक्ट लिस्ट में, रिसेंट कॉल में भी जो है आप फोटो यहाँ पे देख पाओगे। तो इस तरह से आप गाइज कॉन्टैक्ट लिस्ट में, रिसेंट कॉल में और यहाँ पे कॉल स्क्रीन में फ़ोटो जो है लगा सकते हो। एक ही फ़ोटो आपको हर जगह दिखेगा जो आप फ़ोटो सेट किए हो। और यहाँ से डायलर निकलेगा, डायलर से आप जिसको चाहो कॉल करो और यहाँ पे कॉल भी जो है जाएगा जिस पे फ़ोटो आपको दिखेगा। तो इस तरह से आप ये पॉपअप डायलर का यूज कर सकते हैं, ड्रूप डायलर का यूज कर सकते हैं। आप स्लाइड करके भी डायलर निकाल सकते हैं और नहीं तो डायलर से सीधा जो है डायलर निकाल सकते हैं। आपको जो है कॉन्टैक्ट लिस्ट में फ़ोटो देखने के लिए मिल जाएगा। सो गाइस, वीडियो कैसा लगा, वीडियो से जरा कोई सवाल है तो नीचे आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। उम्मीद है ये ट्रिक आपको काफ़ी बढ़िया लगा होगा। ट्रिक बढ़िया लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय दोस्तों।